तो दोस्तों, मानव शरीर में अलग अलग मांसपेशियां होती हैं। यहाँ भी एक मांसपेशी होती है, यहाँ भी होती है, यहाँ भी होती है। और आज मेरी सारी दुख रही हैं क्योंकि कल मैंने इस केस को बहुत अलग अलग तरीके से उठाकर वीडियोस बनाए थे। लेकिन ये केस एक बहुत ही स्पेशल केस है। ये है ROG का Strix helios, काफ़ी बड़े साइज़ का केस है। आ, पास में मेरा ली ली का केस टाइप का कुछ रखा है, उसके मुकाबले भी ये काफ़ी बड़ा केस है। इस केस की प्राइस जो है वो है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़, तो डेफिनेटली ये काफ़ी premium case है। लेकिन इसकी जो build quality और जो फीचर्स हैं उसको देखते हुए मुझे लगता है कि ये बिल्कुल वर्थ है। तो सबसे पहले तो हम इसकी build quality के बारे में अगर डिस्कशन करें तो I think that this is the best case that I have ever seen, like in terms of build quality. ये वाले जितने भी पार्ट्स हैं इसके वो सारे बिल्कुल एल्यूमिनियम, सॉलिड एल्यूमिनियम के हैं। और अगर हम यहाँ पर जो थिकनेस देखें एल्यूमिनियम की वो भी बहुत ज़्यादा मोटी है, तो सिर्फ ये नाम का एल्यूमिनियम नहीं है, काफ़ी सॉलिड एल्यूमिनियम है इस पर। जो इसके स्ट्रैप्स हैं वो भी काफ़ी अच्छा एडिशन है और ये सिर्फ ऐसे दिखाने के लिए नहीं है, लेकिन ये एक्चुअली में यूज़ किए जा सकते हैं केस को उठाने के लिए। तो अभी इसके अंदर हमने पूरा एक नया इंटेल का ट्वेल्थ जेन बिल्ड बना रखा है। तो आप देख सकते हैं कि मैंने पूरे केस को हाथ से ही उठा लिया है स्ट्रैप से। I think that इसका वेट सेवनटीन टू ट्वेंटी के जी है और बिल्ड के बाद तो बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं इसमें। उसके बाद भी आपने देखा कि हम इसको काफ़ी इजीली उठा पाए। और ओवरऑल जो केस की जो लुकिंग है, जो एस्थेटिक्स हैं, वो भी काफ़ी अच्छे से सोचे समझे तरीके से डिज़ाइन किए गए हैं। जो केस के आगे जो है टेम्पर्ड ग्लास है यहाँ पर, और इसके अंदर एक लाइटिंग का पूरा जोन है जो साइड से लाइटिंग आ रही है जो यहाँ पे शाइन करती है। और ये भी काफ़ी अच्छे से सोच समझ के बनाया गया है। यहाँ पर इसके बटन है जिससे आप इसके अलग अलग कलर्स को चेंज कर सकते हैं। इसमें आर जी बी इफेक्ट भी है और इसके अंदर आप ये सॉलिड कलर्स भी रख सकते हैं। इसको आप मदरबोर्ड के साथ ऑरा सिंक से भी सिंक कर सकते हैं। अभी अंदर एलईडी फैंस चल रहे हैं, उनकी वजह से रेड लाइट आ रही है। बाकी आप देख सकते हैं कि कैसी लाइटिंग रहती है इसके ऊपर। इस केस के साथ टोटल चार फैंस आते हैं और वो सब वन फोर्टी एम एम के हैं, वन ट्वेंटी एम एम के नहीं। तो वो भी एक काफ़ी अच्छी बात है क्योंकि कई एक्सपेंसिव केसेस के साथ फैंस नहीं आते और इसके साथ काफ़ी अच्छी क्वालिटी के फैंस वो भी चार आ रहे हैं वन फोर्टी एम एम। जो केस है उसके तीन तरफ आपको डस्ट फिल्टर्स देखने को मिल जाएंगे। काफ़ी शानदार डस्ट फिल्टर्स हैं। जैसे एक फ़िल्टर यहाँ पर है और एक डस्ट फिल्टर यहाँ पर है, ऐसे ही एक और डस्ट फिल्टर नीचे भी है। केस के अंदर इसमें तीन तरफ टेम्पर्ड ग्लास आता है, तो यहाँ पर भी, यहाँ पर तो टेम्पर्ड ग्लास है ही, आगे का आपने टेम्पर्ड ग्लास देख ही लिया, पीछे भी इसके अंदर टेम्पर्ड ग्लास है, जो कि एक बहुत स्पेशल बात है क्योंकि जनरली केसेस में पीछे की तरफ टेम्पर्ड ग्लास नहीं होता। और एक और बहुत स्पेशल बात है वो ये है कि इसके जो टेम्पर्ड ग्लास को निकालने का मैकेनिज़्म है वो काफ़ी ईजी है। आप सिर्फ एक बटन को दबा दबाते हैं तो ये टेम्पर्ड ग्लास ऐसे बाहर आ जाता है और इसको फिर आप है ना निकाल सकते हैं। और जैसा कि हम पीछे देख सकते हैं कि यहाँ पर एक और एरिया भी है आपके केबल मैनेजमेंट का ध्यान रखने के लिए। तो अभी अंदर हमने केबल्स बहुत ज़्यादा अच्छे से अरेंज नहीं की थी, लेकिन ये काफ़ी अच्छी नीटली टाइड है पीछे। एक इसमें एक फालतू का टैग और ऐड किया गया है, जैसा आप देख सकते हैं कि ये जो एल्यूमिनियम का पार्ट है इसको पूरा कट करना पड़ा, तो ये एक एडिशनल कॉस्टिंग आई होगी इसकी, लेकिन मेरे को पता नहीं इसका बहुत ज़्यादा फ़ायदा है या नहीं।
जो टॉप पैनल है उसके ऊपर आपको इसकी आईओ मिल जाएगी। ये फोकस तो हो रहा है ना, हाँ। तो इसके अंदर ऊपर आपको चार यू एस बी थ्री या U S B three point one जो भी पोर्ट हो ये, और एक U S B type C port मिलेगा। जनरली केसेस में दो होते हैं लेकिन इसके अंदर तीन हैं। यहाँ पर आपको हेडफोन और माइक्रोफोन के जैक्स भी मिल जाएंगे। ये पावर बटन है, ये रीसेट बटन है। यहाँ पर इसके अंदर फ़ैन कंट्रोल का बटन है। तो, तो इस मदरबोर्ड के अंदर एक फ़ैन हब भी है जिसके अंदर आप छः फैंस लगा सकते हैं। तो उन फैंस को आप कंट्रोल कर सकते हैं यहाँ से। अगर आप एक बटन दबाएंगे तो हाई पे हो जाएगा। और अभी आप सुन सकते हो तो शायद फैंस की स्पीड बढ़ गई है। और इस केस का एक बहुत स्पेशल फीचर भी है कि अगर आपके पास ROG फ़ोन थ्री है तो ये उससे सिंक हो जाएगा और इसके बाद ये उड़ने लग जाता है। तो आपको जेफ बेजोस को 28 मिलियन डॉलर देने की ज़रूरत नहीं है अगर आप स्पेस में जाना चाहते हैं तो। केस के पीछे एक वर्टिकल माउंट की भी आपको जगह दी गई है और जनरली अगर आप जो केसेस के अंदर यहाँ पर वर्टिकल माउंट अगर जीपीयू लगाते हैं तो उसका जो फ़ैन है वो ग्लास के काफ़ी पास रहेगा, जिससे थर्मल्स काफ़ी इफेक्ट हो सकते हैं। लेकिन क्योंकि ये केस इतना बड़ा है तो इसके अंदर अगर आप एक टू स्लॉट जीपीयू यहाँ पर लगाएं तो भी आपके पास काफ़ी जगह रहेगी और आपका जीपीयू ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। इसके कुछ जो डिसएडवांटेजेस हैं वो ये हैं कि यहाँ पर आपको बहुत अच्छा शायद एयर फ्लो नहीं मिले, इवन दो यहाँ पे काफ़ी जगह है एयर फ्लो के लिए, ये जो कांच और जो डस्ट फिल्टर है इसके बीच में, लेकिन आपको बहुत शायद बेस्ट एयर फ्लो नहीं मिले क्योंकि पूरा जो आगे का एरिया है वो ब्लॉक्ड है। लेकिन जितना हमने टेस्ट किया उसके हिसाब से तो सही थे थर्मल्स इसके, लेकिन बाकी आप गेमर्स नेक्सस वगैरह का वीडियो भी देख सकते हैं, उन्होंने काफ़ी इन डेप्थ रिसर्च करी है। और ब्लैक वर्जन के अंदर मुझे ये केस बहुत ही एक्साइटिंग नहीं लग रहा था क्योंकि अंदर से फिर जो लाइटिंग है वो अच्छे से शाइन नहीं होती तो अंदर की चीज़ें दिखती नहीं हैं। लेकिन जो वाइट वर्जन है वो इसका ये बहुत ही शानदार है और इसमें हर इसका आप एल्यूमिनियम पूरा आपको अच्छे से दिख रहा है, अंदर के सारे कंपोनेंट्स आपको काफ़ी अच्छे से दिखेंगे। इसके अंदर एक जीपीयू सैग होल्डर भी है जो कि हमने वर्टिकल जीपीयू लगा रखा है, इसलिए काम नहीं आ रहा है। लेकिन अगर आप एक नॉर्मली एक हॉरिजॉन्टली माउंट करें जीपीयू को तो डेफिनेटली इसके अंदर आपको जो होल्डर है वो काफ़ी अच्छे से जीपीयू को पकड़ लेगा, तो वो सैग नहीं होगा, जो कि एक काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम रहती है। और बाकी अंदर हमने ROG के और भी कंपोनेंट्स लगा रखे हैं, जैसे यहाँ पर ये जो श्राउड है इसके अंदर एक कटआउट है, तो अगर आप ROG का थॉर पीएसयू लगाएं तो उसमें से काफ़ी अच्छी उसकी जो ओलेड डिस्प्ले है और जो आरजीबी लाइट है वो काफ़ी अच्छे से आपको दिखती है। और इसी तरह हमने इस बार इसके अंदर ROG का ही र्यूजिन टू कूलर भी लगाया है, जिस पे आप एक लड़की को लात मारते हुए देख सकते हैं। ये कस्टम जीआईएफ है और ये कूलर भी काफ़ी सही काम कर रहा है। इसमें नॉक्टुआ के फैंस थे लेकिन हमने दूसरे फैंस लगाए क्योंकि हमको आरजीबी चाहिए थी। तो ओवरऑल जो Strix helios है वो डेफिनेटली काफ़ी स्पेशल केस है। आ, मैं अलग अलग केसेस ढूंढता रहता हूँ जिनके अंदर हम एक्साइटिंग बिल्ड्स बना पाएँ, और ये जो केस है ये definitely one of the most exciting cases है और मुझे लगता है कि इसको इनफ कवरेज नहीं मिलती जैसा ये डिज़र्व करता है उसके हिसाब से। ये लाइन बेवकूफ़ी की है। काफ़ी एक यूनिक इसका पूरा अपीयरेंस है और जो इसके अंदर जो अटेंशन टू डिटेल है वो डेफिनेटली इसके जो प्राइस है उसके हिसाब से डिज़र्विंग है। तो हम ये नहीं कह सकते कि ये ओवर प्राइस्ड केस है, ये ओवरकिल केस है, बहुत ओवरकिल केस है, लेकिन ओवर प्राइस्ड नहीं है। तो मैं वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर इसका लिंक दे दूंगा अगर आपको ये ख़रीदना हो तो। और हमने इसके ऊपर बिल्ड भी बनाई थी जो कि आप चेकआउट कर सकते हैं।
तो थैंक्स फॉर वॉचिंग और I see you in the next one.